Hello friends, welcome to my channel. आप सभी को नवरात्रि और नववर्ष की ढेरों शुभकामनाएं। इस वीडियो में आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ चैत्र नवरात्रि की सरल पूजा विधि। हिंदी कैलेंडर के अनुसार चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की पड़वा से यानी प्रतिपदा के दिन से नववर्ष की शुरुआत हो जाती है और इसी दिन से नवरात्रि भी शुरू हो जाती हैं। वैसे तो वर्ष में चार नवरात्रि पड़ते हैं, जिनमें से दो गुप्त नवरात्रि होते हैं और दो चैत्र मास के और अश्विन मास के नवरात्रि होते हैं। लेकिन भारतवर्ष में चैत्र मास और अश्विन मास यानी क्वार के नवरात्रि ही मुख्य रूप से मनाए जाते हैं। सभी नवरात्रों की पूजा विधि सेम ही होती है। तो चलिए आइए देख लेते हैं हमें किस तरह से नवरात्रि की पूजा करनी चाहिए। सबसे पहले जहाँ पर हम पूजा करेंगे उस जगह को अच्छे से साफ कर लेंगे। वहाँ पर हम आटे से और हल्दी से एक चौक मार लेंगे। ये चौक आप रंगोली वाले कलर से भी मार सकते हैं, लेकिन पूजा में आटे से और हल्दी से चौक मारना बेहद शुभ माना जाता है। जिस जगह हमने चौक मारा है उसके ऊपर हम चौकी रखेंगे। चौकी पर लाल वस्त्र बिछा लेंगे और अक्षत का आसन दे करके हम माता रानी की फ़ोटो या फिर माता रानी के विग्रह को स्थापित कर लेंगे। अब हम एक पान का आसन देते हुए भगवान गणेश की स्थापना कर देंगे। आप चाहें तो फूलों का या फिर चावल का आसन देकर भी भगवान गणेश की स्थापना कर सकते हैं। अब हम एक कलश लेंगे। कलश के कंठ पर मौली बांधेंगे। ये कलश मैंने पीतल का लिया है, आप तांबे का या मिट्टी का भी ले सकते हैं। कलश पर हम एक स्वास्तिक का चिन्ह बना लेंगे रोली से या फिर कुमकुम से। अब हम कलश में सबसे पहले थोड़ा सा गंगा जल डाल देंगे। इसके बाद हम कलश को शुद्ध जल से कंठ तक भर देंगे। अब हम कलश में एक बतासा, एक हल्दी, एक सुपारी, थोड़ी सी दूब घास, एक सिक्का और एक लौंग का जोड़ा डाल देंगे। माता रानी के कलश की स्थापना जब हम करते हैं तो उसमें लौंग का जोड़ा अवश्य डाला जाता है। इसके बाद कलश के कंठ पर हम आम के या फिर अशोक के पत्ते लगा लेंगे, जिसको मैंने कुमकुम से और चंदन से या फिर आप हल्दी से भी टिक सकते हैं। कलश के मुख पर हमें एक पूर्ण पात रखना है, जिसमें मैंने थोड़े से अच्छे डाले हैं। आप गेहूं या फिर जौ भी डाल सकते हैं। अब हमें एक जटाओं वाला पानी वाला नारियल लेना है, जिस पर हम मौली या फिर चुंदरी बांध लेंगे। यदि आपके पास चुंदरी ना हो तो आप लाल कपड़ा भी नारियल के ऊपर बांध सकते हैं। जब भी आप नारियल की स्थापना कलश पर करें तो याद रखें, नारियल का मुख हमेशा पूजा करने वाले की ओर होना चाहिए या फिर ऊपर की ओर होना चाहिए। नवरात्रि की चौकी आपको हमेशा ऐसी जगह पर लगानी चाहिए जहां पर ज़्यादा डिस्टरबेंस ना हो, क्योंकि यह चौकी एक बार लग जाती है उसके बाद नौ दिन तक हिलाई नहीं जाती है। साथ ही यदि आपके मंदिर में जगह हो तो आप यह पूजा अपने घर के मंदिर में भी कर सकते हैं। कलश को आसन देने के लिए हम अक्षत से अष्टदल कमल बना लेंगे। आप गेहूं से या फिर जौ से भी अष्टदल कमल बना सकते हैं।
अब हम इसके ऊपर कलश की स्थापना कर देंगे। इसी तरह से हम अक्षत का आसन देते हुए दीपक को भी चौकी पर विराजित कर लेंगे। फ्रेंड्स, नवरात्रि की पूजा सामग्री का वीडियो भी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। लिंक आपको ऊपर आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से आप वह वीडियो देख सकते हैं। पूजा आरंभ करने से पहले हम दीपक प्रज्वलित करेंगे और सभी भगवान को हम भावपूर्ण स्नान कराएंगे, क्योंकि दीपक हमारी पूजा का साक्षी होता है। इसलिए किसी भी पूजा को आरंभ करने से पहले हमें अपनी पूजा में अग्निदेव का आवाहन करना चाहिए। स्नान कराने के बाद हम माता रानी को वस्त्र रूप में चुंदरी अर्पित कर देंगे। यदि आपके पास माता रानी का विग्रह है तो आप पंचामृत से माता रानी का स्नान करा सकते हैं। अब हम जवारे बोएंगे, जिसके लिए मैंने एक मिट्टी का पात्र ले लिया है। इसे हमारे यहाँ कुंडा बोला जाता है। मिट्टी के पात्र में जवारे बोना बेस्ट ऑप्शन है। यदि आपके पास इस तरह का मिट्टी का पात्र ना हो तो आप कोई प्लेट ले लीजिए स्टील की या फिर पीतल की, या फिर आप माता रानी की चौकी के पास डायरेक्ट ज़मीन पर मिट्टी को बिछा करके यह जवारे बो सकते हैं। बस आप इस बात का ध्यान रखिएगा, जिस जगह भी आप जवारे बोएं उस जगह को अच्छे से शुद्ध कर लीजिए गंगा जल डाल करके, तब वहाँ पर आप जवारे बोइएगा। जवारे बोने से पहले हम एक स्वास्तिक का या फिर श्रीम का चिन्ह बना लेंगे और थोड़े से अच्छा चढ़ा देंगे। अब हम इस कुंडे को कुमकुम से, चंदन से या फिर हल्दी से टेक लेंगे। जवारे को ब्रह्मा जी का स्वरूप माना जाता है और ज्वारे बोने से माता अन्नपूर्णा और माता रानी प्रसन्न होती हैं और घर में धन धान के भंडारे भरे रहते हैं। अब हम कुंडे को मिट्टी से भर देंगे। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जवारे बोने के लिए आप जो भी मिट्टी लें वो साफ सुथरी जगह की होनी चाहिए, साथ ही मिट्टी बारीक होनी चाहिए, मिट्टी में कोई कंकड़ पत्थर नहीं होने चाहिए। और इस बात का भी ध्यान रखना है, कुंडे को मिट्टी से ऊपर तक नहीं भरना है, क्योंकि जब हमारे ज्वारे अंकुरित होते हैं तो मिट्टी फूल करके ऊपर आ जाती है। अब हमने जो गेहूं के या फिर जौ के दाने भिगा करके रखे हैं उनको हम कुंडे में इस तरह से डाल देंगे और थोड़े से पानी का छिड़काव कर देंगे। आपको जवारे में थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है ताकि हमारे जवारे सड़े ना और उनमें फफूंद ना लग जाए। अब हम इन जवारों को उठा करके माता रानी के पास ही रख देंगे। आप चाहें तो कलश की स्थापना इन जवारों के ऊपर भी कर सकते हैं। अब हम भगवान गणेश का सबसे पहले पूजन करेंगे। चंदन से, कुमकुम से तिलक करेंगे, अच्छे चढ़ाएंगे, एक फूल अर्पित करेंगे। साथ ही हम भगवान गणेश को उनकी प्रिय भोग धूप खास भी अर्पित कर देंगे। दक्षिणा स्वरूप कुछ पैसे अर्पित करेंगे, एक सुपारी, एक हल्दी अर्पित करेंगे और एक जनेऊ भी हम भगवान गणेश को अर्पित कर देंगे। अब हम इत्र और वस्त्र भी भगवान गणेश को अर्पित कर देंगे।
अब हम आदिशक्ति माता रानी के साथ साथ सभी नौ देवी का भी पूजन कर देंगे। सभी को हम कुमकुम से तिलक कर देंगे और माता रानी की फोटो में जो यंत्र दिया है, माता ने जो हाथ में अस्त्र शस्त्र पकड़े हैं उनका पूजन कर देंगे। साथ ही हमने जो जवारे बोए हैं उनका भी हम पूजन कर देंगे। यदि आप नौ दिन तक माता रानी का नवरात्रि का व्रत रखते हैं तब तो आपको चौकी अवश्य लगानी चाहिए। यदि आप नौ दिन तक माता रानी का यह व्रत नहीं करते हैं, केवल पड़वा और अष्टमी का ही व्रत करते हैं, तब भी आप इस तरह से कलश स्थापना करके माता रानी की चौकी लगा सकते हैं। अब हम माता रानी को इत्र और वस्त्र अर्पित कर देंगे। वैसे मैंने वस्त्र के रूप में माता रानी को चुंदरी अर्पित कर दी है, लेकिन आप किसी कारणवश चुंदरी की व्यवस्था नहीं कर पाए हैं तो आप मौली को वस्त्र के रूप में माता रानी को अर्पित कर सकते हैं। साथ ही हमने माता रानी को कुछ दक्षिणा स्वरूप पैसे भी अर्पित किए हैं और हमने भोग के लिए जो भी फल और मिठाई ली है उनको भी हम माता रानी के सामने रख देंगे। और हमने जो सुहाग का सामान लिया है वो भी हम माता रानी को अर्पित कर देंगे। ये सुहाग का सामान आप या तो पहले दिन अर्पित कर सकते हैं या फिर आप लास्ट वाले दिन भी माता रानी को अर्पित कर सकते हैं। अब हम कलश का पूजन कर देंगे, क्योंकि कलश में हम सभी देवी देवताओं का आवाहन करते हैं, इसलिए हमें कलश का भी पूजन पूरी श्रद्धा और भक्तिभाव के साथ करना चाहिए। साथ ही मन ही मन हमें माता रानी का ध्यान भी करते रहना चाहिए। आप चाहें तो मन में माता रानी के किसी भी मंत्र का जाप कर सकते हैं या फिर मन ही मन जय माता दी जय माता दी इस प्रकार भी आप जाप कर सकते हैं। अब हमने कलश का भी पूजन कर दिया है और कलश को हमने एक फूलों की माला भी अर्पित कर दी है। साथ ही आपको एक जल का कलश भी माता रानी के पास अवश्य रखना चाहिए। अब हम दीपक का भी पूजन कर देंगे, कुमकुम लगाएंगे, अच्छे चढ़ाएंगे। साथ ही हम कुछ पुष्प भी दीपक के सामने अर्पित कर देंगे, क्योंकि दीपक में हमने अग्निदेव का आवाहन किया है। अब हम हवन करेंगे। ये हवन मैं उपले पर कर रही हूँ, आप आम की समिधाओं पर भी यह हवन कर सकते हैं। हवन कुंड में हम पहले घी डालेंगे, उसके बाद हम अग्नि प्रज्वलित कर लेंगे। यदि आप नौ दिन तक व्रत नहीं भी रखते हैं तब भी आपको पूरे नौ दिन तक यह हवन करना चाहिए। इस वीडियो में मैं हवन की बहुत ही सरल विधि आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। हवन कुंड में सबसे पहले हम भगवान गणेश के नाम से आहुतियाँ देंगे, उसके बाद गौरी माता के नाम से आहुतियाँ देंगे। अब हम नौ देवी के नाम से नौ आहुतियाँ हवन कुंड में अर्पित करेंगे। उसके बाद एक लौंग का जोड़ा, एक इलायची, एक कपूर और एक बतासा भी हम हवन कुंड में माता रानी को अर्पित कर देंगे। साथ ही आपने जो भी भोग लगाया है उसको भी आप हवन कुंड में माता रानी के भोग के रूप में अर्पित कर सकते हैं, क्योंकि अग्नि के द्वारा ही सभी देवी देवता हमारे भोग को ग्रहण करते हैं। अब हम हवन में नवग्रह के नाम से आहुतियाँ देंगे, उसके बाद अपने कुल देवी के नाम से, कुल देवता के नाम से, साथ ही हम अपने ग्राम देवता के नाम से भी हवन कुंड में आहुतियाँ दे देंगे।
इसके अलावा यदि आपके परिवार में किसी अन्य देवी देवता की पूजा की जाती है तो आप उनके नाम से भी आहुतियाँ हवन कुंड में दे सकते हैं। हवन करने से घर का वातावरण शुद्ध होता है और घर में पॉजिटिव एनर्जी आती है। जब हमारा हवन संपूर्ण हो जाएगा तो हवन की आरती पहले हम माता रानी को देंगे और हवन कुंड के चारों ओर जल फिरा करके हम हवन के अग्नि को शांत कराएंगे। हम स्वयं आरती लेंगे हवन की और अपने परिवार के सभी सदस्यों को हवन की आरती लेने के लिए बोल देंगे। अब हम आरती करेंगे। मैं कपूर से आरती कर रही हूँ, आप चाहें तो जो हमने घी का दीपक जलाया है उससे भी आरती कर सकते हैं। पहले हम भगवान गणेश की आरती करेंगे, उसके बाद हम माता रानी की आरती करेंगे और कलश की भी आरती कर देंगे। फ्रेंड्स, यदि आपके पास टाइम हो और आपकी सुविधा हो तो आपको नवरात्रि के नौ दिनों में दुर्गा सप्तशती का पाठ अवश्य करना चाहिए, क्योंकि दुर्गा सप्तशती माता रानी को सबसे अत्यधिक प्रिय है और दुर्गा सप्तशती के पाठ से दुर्गा माता बहुत ज़्यादा प्रसन्न होती हैं। साथ ही अपने भक्त को मनवांछित वर देती हैं और अपने भक्त की सभी विपत्तियों से रक्षा भी करती हैं। आप दुर्गा सप्तशती का पाठ बहुत ही सरल तरीके से घर पर कैसे कर सकते हैं, इसका भी वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगी। फ्रेंड्स, अब हम आरती की अग्नि को शांत कराएंगे। पहले हम माता रानी को आरती देंगे, उसके बाद हम स्वयं आरती लेंगे और परिवार के सभी सदस्यों को आरती लेने के लिए बोल देंगे। साथ ही हम माता रानी से हाथ जोड़कर विनती करेंगे कि पूजा में हमसे जो भी गलती हो गई हो माता रानी उसके लिए हमें क्षमा करें, अपना आशीर्वाद मुझ पर मेरे परिवार पर बनाए रखें, साथ ही हमारे घर में बरकत लाएं, सुख शांति लाएं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ नवरात्रि की पूजा विधि का मेरा ये छोटा सा सरल सा वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और यदि आप मेरे चैनल poonamkiaastha पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाली सारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम से मिल सके। कमेंट्स बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखिएगा। धन्यवाद फ्रेंड्स, जय माता दी।